एक डिसंबर को RBI अपने डीजिटल करेंसी के पालेट प्रोजेक्ट को रोल आउट करने जा रहा है। इस पालेट प्रोजेक्ट में चुनिंदा लोकेशन पर क्लोजर यूजर ग्रूप जिसमें कस्टमर से लेकर मर्चेंट शामिल होंगे इसे भी शुरू किया जाएगा। RBI ने कहा कि यूजर्स मोबाइन फोन या डिवाइस में स्टोर बैंकों के डीजिटल वॉयलेट से डीजिटल रुपी के जरिए लेन देन कर सकेंगे। ये ट्रांजेक्शन पर्सन टू पर्सन यानि दो वैक्तियों के बीच और पर्सन टू मर्चेंट यानि किसी वैक्ती और मर्चेंट के बीच किया जा सकता है। अब यहाँ मर्चेंट यानि किसी दुकांदार को भुकतान मर्चेंट के लोकेशन पर डिस्प्ले हो रहे QR कोड्स के जरिए किया जाएगा। चलिए अब जरा ये जान लेते हैं कि ये लॉंच कहा हो रहे हैं। तो RBI के मुताबिक पाइलट प्रोजेक्ट के लिए आठ बैंकों की पहचान की गई है। जिनमें पहले फेज में चार बैंक जिसमें भारतिय स्टेट बैंक, ICICI बैंक, YES बैंक और IDFC First बैंक देश के चार शहरों में पाइलट प्रोजेक्ट में भाग ले रहे हैं। इसके बाद Bank of Bada, Union Bank, HDFC और Kotak Mahindra Bank भी जुडेंगे। आपको पताते चले कि ये पाइलट प्रोजेक्ट सबसे पहले दिल्ली, मुंबई, बैंगलूरू और भुवनेश्वर में लौंच होरी जा रहा है। फिर बाद में इसे एहमदाबाद, गैंग टोप, गौहाटी, हैजरबाद, इंदौर, कोच्ची, लखनव, पतना और शिम्ला में लौंच किया जाएगा। इसके साथ ही बाद में जरूरत परने पर पाइलट प्रोजेक्ट को और बैंको यूजर्स और लोकेशन तक वस्ता किया जाएगा। ब्यूरो रिपोर्ट, निउस्वर्ल, इंडिया।